Welcome everyone, मैं हूं विजय और आज की वीडियो में हम बात करेंगे बिटकॉइन के क्रैश को लेकर जो कि कल रात को हुआ है। बिटकॉइन का प्राइस जो है तकरीबन टेन थाउजेंड डॉलर नीचे क्रैश हुआ है। फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर के आसपास चल रहा था, फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर तक पहुंच गया था। उसके बाद रिकवर करके फोर्टी सिक्स, फोर्टी सेवन तक पहुंचा और अब वापस नीचे आकर फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास चल रहा है। तो इसका रीज़न क्या है? सब लोग न्यूज़ को ढूंढ रहे हैं, ट्वीट्स ढूंढ रहे हैं ट्विटर पर कि कोई तो ऐसा रीज़न होगा जिसकी वजह से क्रैश हुआ है, क्योंकि ये अचानक ही हुआ था, किसी ने उम्मीद नहीं की थी कि bitcoin crash होगा, अचानक से ही क्रैश हुआ है। सब लोग बहुत ही खुश थे कि अल्ट कॉइन ऊपर जा रहे हैं, सोलाना ऊपर जा रहा है, एडीए ऊपर जा रहा है, सारे अल्ट कॉइन ऊपर जा रहे हैं डबल डिजिट में, हैप्पी डेज चल रहे हैं सबके लिए। लेकिन एकदम से bitcoin crash हुआ और उसने साथ के साथ अल्ट कॉइन को भी अपने साथ लेके गया। बिटकॉइन जितना क्रैश हुआ उससे कहीं ज़्यादा अल्ट कॉइन क्रैश हुए थे, डबल डिजिट्स में अल्ट कॉइन क्रैश हुए हैं। अगर बिटकॉइन वन डिजिट में हुआ तो अल्ट कॉइन डबल डिजिट में हुए थे। तो अब सबका यही आ, सोचना है कि शायद ये मैनिपुलेशन की वजह से हुआ है, लेकिन इसका जो आंसर है, जो इसका क्रैश का जो मुझे लगता है वो चार्ट में छुपा हुआ है, बिटकॉइन की डोमिनेंस के चार्ट में छुपा हुआ है। तो वही मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि मेरा क्या मानना है इस क्रैश का और आगे क्या और भी क्रैश आ सकते हैं। और उस चार्ट को देखकर तो लगता है कि अभी एक दो क्रैश और आ सकते हैं। तो आइए चलते हैं चार्ट पर और वहां पर जाकर देखते हैं कि क्या रीज़न था एक्चुअल क्रैश का। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये है बिटकॉइन का डोमिनेंस चार्ट। डोमिनेंस चार्ट का क्या मतलब है, डोमिनेंस का मतलब क्या है, पहले मैं वो बता देता हूँ, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा। अगर हम कॉइन मार्केट कैप पर जाएं तो यहाँ पर ये मार्केट कैप दी हुई है जो कि तकरीबन 2.06 ट्रिलियन डॉलर पर है। जितने भी अल्ट कॉइन है उनकी जो मार्केट कैप है उसका कंबाइंड नंबर यहाँ पर है। इस मार्केट कैप का जो BTC का हिस्सा है वो 42% है और एथेरियम का 20% है, तो इसे ही डोमिनेंस बोलते हैं। बिटकॉइन की जो डोमिनेंस है इस टाइम पर मार्केट में 42% पर चल रही है और जो ये चार्ट है ये उसी को दर्शाता है, उसी को दिखाता है कि बिटकॉइन की डोमिनेंस किस एंगल में जा रही है। अगर आप पूरे ओवरऑल चार्ट को देखें तो बिटकॉइन के जो डोमिनेंस का चार्ट है वो नॉर्मल चार्ट की तरह आपको लगेगा, ऊपर नीचे अप डाउन सब कुछ नॉर्मल चार्ट की तरह ही होता है इसके अंदर। तो अब बिटकॉइन का जो कल क्रैश हुआ है उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न सबसे बड़ा है बिटकॉइन की डोमिनेंस। ऐसा मुझे लगता है कि बिटकॉइन की डोमिनेंस जो है वो लगातार नीचे की तरफ जा रही थी। अब वो क्यों जा रही थी इसका भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि बिटकॉइन का जब जब प्राइस अप होता है तो जो अल्ट कॉइन है वो धीरे धीरे अप होने स्टार्ट हो जाते हैं, उनमें थोड़ी धीरे धीरे उनके प्राइस की इंक्रीमेंट स्टार्ट हो जाती है। और एक टाइम ऐसा आता है कि बिटकॉइन का प्राइस तो स्टेबल हो जाता है लेकिन अल्ट कॉइन डबल डिजिट में सर्ज करने लग जाते हैं, एक तरह से अल्ट सीजन स्टार्ट हो जाता है। तो वहीं से सारी प्रॉब्लम स्टार्ट होती है, क्योंकि जैसे ही अल्ट सीजन स्टार्ट होता है, अल्ट कॉइन सर्ज होते हैं, बिटकॉइन की डोमिनेंस जो है वो नीचे जानी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि अल्ट कॉइन की जो मार्केट कैप है वो बढ़नी स्टार्ट हो जाती है। तो उसी वजह से बिटकॉइन की डोमिनेंस है वो नीचे जानी स्टार्ट हो जाती है। ये जो नंबर है यहाँ पर आप कभी भी चेक कर सकते हैं कॉइन मार्केट कैप पर, तो ये नीचे जाना स्टार्ट हो जाता है। तो यहीं से सारी प्रॉब्लम स्टार्ट होती है, क्योंकि बिटकॉइन की अगर हम डोमिनेंस चार्ट को देखें तो इसका जो लोवेस्ट डोमिनेंस है वो तकरीबन 35% तक है। अगर हम देखें 2017 में जब बिटकॉइन का क्रैश हुआ था तो बिटकॉइन की डोमिनेंस नीचे चली गई थी 35% तक, लेकिन उसके बाद वो रिकवर हो गई थी, रिकवर होके अपने ऑल टाइम हाई 73% पर पहुंच गई थी 2017 से लेके अब तक, जो कि इस साल के जनवरी तक है, तो 73% पर पहुंच गई थी। तो बिटकॉइन का क्रैश जो है, जब भी डोमिनेंस नीचे जाती है बिटकॉइन का क्रैश होना तय है, क्योंकि बिटकॉइन की जो प्रॉब्लम ये है कि जब भी अल्ट कॉइन सर्ज होता है, जब भी अल्ट सीजन आता है, तो सब बिटकॉइन को भूल जाते हैं। बिटकॉइन में बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट हो पाती है, लेकिन सब के सब अल्ट कॉइन में इन्वेस्टमेंट करते हैं क्योंकि उसमें प्रॉफिट बहुत ज़्यादा आ रहा होता है। सब बिटकॉइन को एक तरह से भूल जाते हैं, तो उसी वजह से बिटकॉइन के ऊपर प्रेशर बढ़ना स्टार्ट होता है। वेल्स जो हैं वो बिटकॉइन में बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं प्रॉफिट के लिए, वो अल्ट कॉइन में नहीं करते हैं। जब उनको लगता है कि बिटकॉइन का प्राइस कहीं नहीं जा रहा है तो उनको प्रॉफिट निकालना ही पड़ता है, और जब वो प्रॉफिट निकालते हैं तो आपको पता है बहुत बड़े नंबर में निकालेंगे तो बिटकॉइन का क्रैश होना ही तय है, क्योंकि उनको भी बिटकॉइन को दोबारा से नीचे लाकर ऊपर लाना है, तो इसके लिए उनको अल्ट कॉइन से लोगों का ध्यान हटाना होगा। ऐसा मुझे लगता है, ये थ्योरी मेरी है, किसी और की नहीं है। अगर आपकी थ्योरी कुछ हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अब वापस इस चार्ट पर आते हैं, तो अगर हम पिछले क्रैश को देखें, बिटकॉइन के अगर चार्ट पर जाएं अगर हम, तो ये जो बिटकॉइन का चार्ट है इस टाइम पे, अगर हम पिछले क्रैशेस को देखें, ये जो क्रैश है मई में हुए थे, ये दो क्रैश हैं। पहला जो हुआ था वो हुआ था ट्वेल्थ ऑफ मई को, बिटकॉइन का प्राइस तकरीबन 9500 डॉलर से नीचे आ गया था। उसके बाद फिर ये नाइनटीन्थ ऑफ मई का जो सबसे बड़ा क्रैश था, बिटकॉइन का प्राइस तकरीबन 14,000 के आसपास नीचे आ गया था, जो बिटकॉइन का प्राइस 42,000 पर चल रहा था और नीचे आकर 30,000 से भी नीचे आ गया था। तो ये जो दो क्रैश हैं, अगर हम डोमिनेंस चार्ट पर जाकर देखें तो यहाँ पर ये उनकी कैंडल दी हुई है। अब पहली बात तो यह है कि मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, जैसे यहाँ पर ये जो टॉप नंबर है बिटकॉइन का 62% यहाँ पर डोमिनेंस दिखा रहा है फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को, और फोर्टीन्थ ऑफ मार्च के बाद ही अल्ट को अल्ट सीजन स्टार्ट हुआ था, जब सारे के सारे अल्ट कॉइन सर्ज होने स्टार्ट हो गए थे, लेकिन बिटकॉइन की डोमिनेंस लगातार नीचे गिरनी स्टार्ट हो गई थी। गिरते गिरते बिटकॉइन की डोमिनेंस जब ट्वेल्थ ऑफ मई को पहुंची तो क्रैश आया नाइन थाउजेंड डॉलर वाला, जो मैंने अभी आपको यहाँ पर दिखाया है। ये नाइन थाउजेंड डॉलर वाली कैंडल है, ये आप देख सकते हैं, ये क्रैश हुआ था। तो बिटकॉइन की डोमिनेंस नीचे आई थी, तब इसका क्रैश होना स्टार्ट हुआ था। उसके बाद फिर दूसरा क्रैश आया जो कि नाइनटीन्थ ऑफ मई को सबसे बड़ा तकरीबन fourteen thousand dollar bitcoin crash हुआ था। तो बिटकॉइन की डोमिनेंस ऊपर जानी स्टार्ट हो गई थी। क्यों? क्योंकि बिटकॉइन का जब बड़ा क्रैश हुआ था तो अल्ट कॉइन्स जो हैं वो डबल डिजिट में क्रैश होने स्टार्ट हुए थे। बिटकॉइन तो हालांकि कुछ, बिटकॉइन हालांकि हो सकता है वन डिजिट में क्रैश हुआ हो, लेकिन जो अल्ट कॉइन है उससे कहीं ज़्यादा तेज़ी से क्रैश हुए, जिसकी वजह से इसकी डोमिनेंस ऊपर बढ़नी स्टार्ट हो गई। अब यही वजह है कि बिटकॉइन जब जब नीचे इसकी डोमिनेंस आई है तो क्रैश होना तय हो जाता है कि कभी ना कभी इसका क्रैश होना ही होना है, क्योंकि इसको अपनी डोमिनेंस को रिकवर करना है।
दो तरह से बिटकॉइन की डोमिनेंस रिकवर होती है, एक तो क्रैश होकर, क्योंकि बिटकॉइन जब जब क्रैश होता है तो अल्ट कॉइन डबल डिजिट में क्रैश होते हैं, उनकी मार्केट कैप तेज़ी से नीचे जाती है, तो बिटकॉइन की जो मार्केट कैप है वो तेज़ी से ऊपर की तरफ जाती है। थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है लेकिन कोशिश करूंगा समझाने की। और जब बिटकॉइन के अंदर पैसा आता है तो बिटकॉइन की जो मार्केट कैप है ऑटोमेटिकली ऊपर जाती है और बिटकॉइन की जो डोमिनेंस है वो भी अप होती है। लेकिन द प्रॉब्लम यहाँ पर ये घूम फिर के वही आती है कि जब भी बिटकॉइन का प्राइस अप होता है तो अल्ट सर्ज होने स्टार्ट हो जाते हैं। अल्ट सर्ज होते हैं तो उसकी डोमिनेंस नीचे जानी स्टार्ट होती है, डोमिनेंस नीचे जाती है तो क्रैश होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पर हो रही है कि ज-, अब जैसे हम ये जो नाइनटीन्थ ऑफ मई के बाद दोबारा से बिटकॉइन ने जो रिकवर किया था, अब दोबारा से जो थर्टी थाउजेंड के आसपास था जब बिटकॉइन लग रहा था कि ट्वेंटी थाउजेंड तक जाएगा, लेकिन एकदम से रिकवर कर गया ट्वेंटी, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई के बाद, जब वो इलोन मस्क का जो इंटरव्यू हुआ था उसके बाद। तो अब ये फिर दोबारा से रिकवर करके यहाँ पर देखें तो फोर्टी नाइन परसेंट पर पहुँच गया। लेकिन जैसे ही फोर्टी नाइन परसेंट पे पहुंचा तो अल्ट फिर दोबारा से सर्ज होने स्टार्ट हो गए। आपने देखा होगा सोलाना सर्ज होना स्टार्ट हो गया, एडीए सर्ज होना स्टार्ट हो गया, तो इसकी डोमिनेंस जो है फिर दोबारा से नीचे गिरनी स्टार्ट हो गई और गिरते गिरते अपने इस लेवल तक पहुंच गई जो कि तकरीबन फोर्टी परसेंट तक नीचे आ गई। और यहीं पर ये सारी की सारी प्रॉब्लम स्टार्ट होती है कि जब भी बिटकॉइन की जो डोमिनेंस है वो फोर्टी परसेंट तक जाती है, फोर्टी परसेंट या उससे नीचे, तो बिटकॉइन का क्रैश होना तय हो जाता है, क्योंकि बिटकॉइन को रिकवर करना है, अपनी जो मार्केट में डोमिनेंस है उसको वापस रिकवर करना है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी थ्योरी जो मुझे लग रही है कि कल का जो क्रैश हुआ है बिटकॉइन के डोमिनेंस की वजह से हुआ है। बिटकॉइन की डोमिनेंस अब दोबारा से रिकवर होगी, हो सकता है वापस फोर्टी नाइन परसेंट पर जाए। इसका मतलब बिटकॉइन का या तो क्रैश होगा फिर दोबारा से, क्योंकि क्रैश होगा तो अल्ट को अल्ट अल्ट कॉइन जो है वो क्रैश होंगे, अल्ट कॉइन क्रैश होंगे तो बिटकॉइन की डोमिनेंस ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगी, बिटकॉइन की मार्केट कैप ऊपर जाएगी, तो ये धीरे धीरे फोर्टी नाइन परसेंट पर आ जाएगा। एक सिनारियो तो ये है, और दूसरा सिनारियो जो है वो है कि बिटकॉइन का प्राइस दोबारा से सर्ज होना स्टार्ट होगा। अगर बिटकॉइन का प्राइस यहाँ से दोबारा से सर्ज होना स्टार्ट होता है तो ऑटोमेटिकली इसकी डोमिनेंस ऊपर जाएगी, लेकिन चांसेस उसके कम लग रहे हैं, क्योंकि अगर बिटकॉइन के चार्ट पर जाएं तो बिटकॉइन इस टाइम पर अपनी जो इसकी एक तरह से एक रेजिस्टेंस है फिफ्टी टू और फिफ्टी थ्री थाउजेंड डॉलर की, उसको ब्रेक नहीं कर पाया है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि अगर वो इसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल जाता तो बिटकॉइन हो सकता है क्रैश ना होता, लेकिन बिटकॉइन ने यहाँ पर रिवर्स मार दिया, इसका क्रैश हो गया। तो अब ऐसा लग रहा है कि बिटकॉइन धीरे धीरे नीचे आता हुआ अपने इस जोन में वापस आएगा, जो ये, ये इसका फोर्टी टू और थर्टी नाइन के बीच का जो जोन है, इसमें आकर हो सकता है वापस इसको रीटेस्ट करके ऊपर निकल जाए। एक तो सिनारियो ये है, मैं इसको यहाँ पर टाइप थोड़ा लाइन बना देता हूँ, ये नीचे आकर हो सकता है ये तो वापस निकल जाए ऐसे, या फिर बिटकॉइन हो सकता है कि इस यहाँ से थोड़ा सा कंसोलिडेट करके हो सकता है वापस नीचे आकर अपना रीटेस्ट करे इस लेवल को, जो इसने पीछे अपनी जो रेजिस्टेंस बनाई हुई थी इस लेवल पर काफ़ी सारी काफ़ी दिनों तक।
थर्टी से थर्टी थ्री थाउजेंड के बीच की, हो सकता है इसे रीटेस्ट करके फिर ये ऊपर की तरफ जाए, जो मुझे लगता है ऐसा हो सकता है। अदरवाइज़ बिटकॉइन इस टाइम पर ऐसे लेवल पर है जहां पर दूसरा क्रैश फिर दोबारा से आ सकता है इसकी डोमिनेंस की वजह से, क्योंकि इसकी डोमिनेंस का ऊपर जाना बहुत ज़रूरी है। बिटकॉइन की डोमिनेंस का हमेशा 50% या उससे ऊपर बना रहना बहुत ज़रूरी है इसके दूसरे अल्ट कॉइन को ग्रो करने के लिए। अगर अल्ट कॉइन बिटकॉइन को ले साथ लेकर नहीं चलेंगे तो ऐसे क्रैश आते रहेंगे और ना तो अल्ट कॉइन ग्रो करेंगे ना अल्ट कॉइन बिटकॉइन को ग्रो करने देंगे, क्योंकि बिटकॉइन को अल्ट कॉइन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अल्ट कॉइन को बिटकॉइन की ज़रूरत है ग्रो करने के लिए। तो दोस्तों ये थी छोटी सी एनालिसिस मेरी कल के क्रैश को लेकर। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए फ्यूचर की वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। तो दोस्तों अगली बार मिलूंगा किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।